दोस्तों, आज के इस video में हम one piece seat के लिए नल FTING किस तरह से की जाती है, किस तरह सैनिटरी की FTING की जाती है, हमारे नल के कितने पॉइंटों को रखना होता है, कहाँ कहाँ पर रखना होता है, सैनिटरी के पाइप को आपको किसके लिए किस तरह फिट करना होता है, दीवार से कितनी दूरी पर रखना होता है, ये सब कुछ आज के इस video में हम काफ़ी आसान तरीके से सीखने वाले हैं। इस video को देखने के बाद आपके जितने भी डाउट हैं वो सब क्लियर होने वाले हैं। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं और सीख लेते हैं किस तरह one piece seat के लिए नल FTING और सैनिटरी की FTING की जाती है।
यहाँ पर हमारे पास झीरी का हम पहले ही कर चुके हैं, अब हमें यहाँ पे FTING करना होगी। यहाँ पे हमारे एक बाथरूम के लिए, एक टॉयलेट के लिए दो सैनिटरी पाइप हैं और यहाँ पे हमें ऊपर की ओर नल FTING करना है। तो चलिए हमें कहाँ कहाँ पर कितने पॉइंट देना है ये हम देख लेते हैं। पहले यहाँ पे हमारा एक नल का पॉइंट आने वाला है। यहाँ पे हमारे एक जेट स्प्रे के लिए पॉइंट देना होगा इस तरफ, और यहीं से हमें पीछे की ओर हमारे एक फ्लश टैंक के लिए पाइप देना होगा। यहाँ पे हमारी सीट के पीछे की ओर हमें टैंक लगाना होता है, तो वहाँ पे हमें एक फ्लश के लिए यहाँ पे एक पॉइंट दिया है फ्लश टैंक के लिए। और यहाँ पे इस तरफ हमारा एक बेसिंग आने वाला है, जिसके लिए हमें बेसिंग के लिए यहाँ पे पॉइंट दिया है। इस तरफ हमारा बेसिंग लगने वाला है। तो यहाँ पे हमारे पास टोटल जो FTING के लिए पॉइंट आने वाले हैं वो टोटल चार पॉइंट आने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे हमारा FTING हमने देख ली है, हमें किस तरह करना है और FTING में क्या क्या सामान लगने वाला है वो हम देख लेते हैं।
ये हमारे पास यू पी वी सी सामान है। यू पी वी सी सामान में जो सामान लगने वाला है वो हमारे पास एक इंच बाई एक आधा इंच के एल्बो है। ये हमारे एल्बो लगने वाली है, रिड्यूसर एल्बो। ये हमारे पास एक रिड्यूसर है, एक इंच बाई आधा इंच। एक इंच से आपको अगर कहीं पर आधा इंच कनेक्शन करना हो तो वहाँ पर आप इस रिड्यूसर टी को या रिड्यूसर को लगा सकते हैं। ये हमारे पास आधा इंच के U P V C elbow है, ब्राश एल्बो है हमारे पास। ये ये हमारे पास एक इंच की U P V C elbow है, ये भी आज हमें FTING में लगने वाली है। ये हमारे पास एक, एक इंच की U P V C half sheet है। और भी हमारे पास काफ़ी सामान है, ये भी आज हमें FTING में जो जो सामान लगने वाला है, अगर हम इस सामान को सभी बताएंगे तो हमारा video काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसलिए ये भी हम जो जो FTING में सामान लगने वाला है वो हम FTING में बताने वाले हैं आपको। तो चलिए हमने सामान देख लिया है। हमारे पास एक U P V C solvent है, ये भी आज हमें FTING में लगाना होगा, सोल्यूशन है हमारे पास। तो चलिए इसकी FTING किस तरह से की जाएगी वो हम समझ लेते हैं।
इस तरफ हमें यहाँ पे एक रेड्यूसर टी लगा देना है और यहाँ पे भी हमें एक रेड्यूसर टी लगाना होगी ऊपर की ओर। इस तरफ हमारे नीचे की ओर हमने जो टी लगाई वहाँ पे हमारे नल के लिए पॉइंट आने वाला है। ऊपर की ओर हमने जो टी लगाई है वहाँ पे हमारा जेट स्प्रे आने वाला है। तो यहाँ पे हमें पाइप की नपती करके आपको उसको अच्छे से काट लेना है। आपको काटने के बाद इसको सही से साफ करके सोल्यूशन लगाना है और सोल्यूशन लगाने के बाद आपको पाइप को थोड़ा सा घुमा लेना है ताकि लाइन हमारी कहीं से भी लीकेज ना हो। देख सकते हैं यहाँ पे हमने दो रेड्यूसर टी लगाई है, एक इंच बाई आधा इंच की। एक कनेक्शन हमारा नीचे की ओर जाने वाला है और एक कनेक्शन हमारा ऊपर की ओर जाने वाला है, एक नल के लिए, एक जेट स्प्रे के लिए। यहाँ पे हमारे दो पॉइंट आने वाले हैं और यहीं से हमें कनेक्शन को टंकी पे ऊपर की ओर ले जाना होगा। तो पहले हम FTING कर लेते हैं, उसके बाद फिर टंकी के लिए जो हमारे पाइप आने वाला है उसकी हम FTING बाद में करने वाले हैं। यहाँ पे हमें कोने में एक इंच के U P V C elbow लगा लेना है।
यहाँ पे इस पाइप को सिलेक्शन लगा के जब भी आप कहीं पर भी फिट करें तो फिट करने के बाद आपको इसको थोड़ा सा घुमा लेना है ताकि हमारा सिलेक्शन सही से फिट हो जाए। देख सकते हैं यहाँ पे हमारी दो पॉइंट की FTING हो चुकी है। हमें पीछे की ओर हमें एक फ्लश टैंक का पॉइंट देना होगा। तो यहाँ पर भी हमें एक रेड्यूसर टी लगने वाली है एक इंच बाई आधा इंच की। तो इसकी भी FTING हम कर लेते हैं। यहाँ पे आप जब भी पाइप को काटे तो आपको सही से काटना है, कहीं से बांका नहीं काटना है। और सिलेक्शन लगा के बाद आपको पाइप को थोड़ा सा घुमा लेना है। तो चलिए यहाँ पे हमारी टी की FTING हो चुकी है। अब इस पाइप को हम एल्बो में फिट कर लेते हैं, जिससे हमारा जो फ्लश टैंक का कनेक्शन आने वाला है वो इसी टी से आने वाला है। यहाँ पे हम फ्लश के लिए एक ब्राश एल्बो लगाना होगी। तो चलिए पहले हम बेसिंग के लिए पॉइंट की FTING कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें सिर्फ एक ही पॉइंट देना होगा, जो आधा इंच का देना होगा। तो इसके लिए हमें यहाँ पे एक रिड्यूसर लगाना होगा। ये हमारे पास एक इंच बाई आधा इंच का एक रिड्यूसर है। तो यहाँ पे बीच में हमें एक, एक इंच का पाइप का टुकड़ा लगा लेना है, जिससे हमारा जो कनेक्शन है एक इंच से आधा इंच का हो जाएगा। अगर आपको एक पॉइंट देना हो तो आप इस तरह से रिड्यूसर लगा के सिर्फ आधा इंच का ही पॉइंट दें। और आपको अगर ज़्यादा पॉइंट देना हो, दो से तीन पॉइंट देना हो, तो आप रिड्यूसर एक आधा की रिड्यूसर की टी लगाकर आपको FTING करना होगी। वरना आप अगर आधे इंच से ज़्यादा पॉइंट देंगे तो आपके प्रेशर में काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पे हम ब्राश एल्बो की FTING कर लेते हैं, जो हमारे बेसिंग के लिए आने वाली है। इस एल्बो को फिट करने के बाद आपको देख लेना है एल्बो हमारी कहीं से बाकी ना हो, ऊपर या नीचे ना हो, वरना हमारे पॉइंट तिरछे जाएंगे। आपको ब्राश एल्बो को बिल्कुल सही सामने रखना है। चलिए यहाँ पे हमारा एक फ्लश टैंक के लिए पॉइंट आने वाला है, तो यहाँ पर भी हमें एक ब्राश की एल्बो लगने वाली है आधा इंच की। तो हम इसकी नपती करके इसकी भी FTING कर लेते हैं। यहाँ पे आपको लगाने के बाद इसको अच्छे से टाइट कर दबा देना है, जिससे हमारा पाइप सही से फिट हो सके। आपको जितने भी पॉइंट रखे तो आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हमारे पॉइंट आपको सीधे रखना है, ब्राश एल्बो कहीं से भी बाकी नहीं रखना है, वरना फर्श लगने के बाद काफ़ी दिक्कत आती है नल कसने में हमें। तो यहाँ पे हमारे दो पॉइंट की FTING हो चुकी है। अभी एक पॉइंट हमें यहाँ पे जेट स्प्रे के लिए लगाना होगा, तो यहाँ पे हमें इसकी भी FTING कर लेना है। यहाँ पर भी एक आधे इंच की U P V C brass elbow लगने वाली है। देख सकते हैं यहाँ पे हमारा तीन कनेक्शन हो चुके हैं। अब एक कनेक्शन हमें नीचे नल की ओर देना होगा। तो हमें सबसे पहले यहाँ पे फर्श इसकी हाइट देख लेना है। आपको जो नल की जो ज़मीन की जो फर्श की हाइट आती है, आपको इसको पंद्रह इंच पर रखना है। आपको इसका हाइट का काफ़ी ध्यान रखना है, वरना क्या होता है फर्श लगने के बाद हमारे नल काफ़ी नीचे हो जाते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको इसको पॉइंट को जो रखना है आपको नपती से रखना है। तो चलिए यहाँ पर भी हम इसकी ब्राश एल्बो की FTING कर लेते हैं इस नल पे पॉइंट के लिए। हमारे पास नल के जो चार पॉइंट आने वाले हैं उसकी FTING हमने कंप्लीट कर ली है। अब इस टंकी के कनेक्शन को हमें ऊपर की ओर ले जाना होगा। देख सकते हैं हमारे पास जो FTING है, अब यहाँ से इस कनेक्शन को हमें ऊपर की ओर ले जाना होगा। हमारे पाइप के पीछे एक गैप है जो हमने पाइप चढ़ाने के लिए ही छोड़ी है। यहाँ पे आपको एक एल्बो लगा के और हाफ शीट लगा के इस तरह से लाइन बना लेना है, ताकि हमारी लाइन कहीं से भी बाहर नहीं जाए और सही से पिलर में फिट हो सके। तो यहाँ पे हम एक ब्राश एक एल्बो लगा रहे हैं, एक inch U P V C elbow, और यहीं से आपको एक पाइप का थोड़ा सा टुकड़ा काट लेना है, जिससे आपको पाइप का टुकड़ा सिर्फ उतना ही काटना है जितने में हमारी हाफ शीट फिट हो सके। और आपको इस तरह से आपको इस तरीके से लगा लेना है, जिससे हमारी लाइन बिल्कुल सही से बनेगी। देख सकते हैं हमने यहाँ पे इसकी लाइन किस तरह से बनी है, किस तरह इसकी FTING की है।
आपको पाइप को सीधे रखना है, कहीं से भी बाकी नहीं रखना है। तो चलिए यहाँ से अभी इसकी पाइप की हम FTING कर लेते हैं और जो टंकी का कनेक्शन है ऊपर की ओर ले जाते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि नल FTING के, सैनिटरी FTING के, इलेक्ट्रिक के, PLUMBING के, House wiring के, जितने भी इलेक्ट्रिक के, PLUMBING के हमारे घर में काम होते हैं वो सब कुछ आगे चैनल पर हम वीडियो डालने वाले हैं और काफ़ी वीडियो आगे डाल भी चुके हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए इस पाइप को हम यहाँ पे इस टी में फिट कर लेते हैं, जिससे हमारा जो टंकी का कनेक्शन आने वाला है इसी पाइप से आने वाला है। देख सकते हैं यहाँ पे हमारी एल्बो और हाफ शेड की FTING कंप्लीट हो चुकी है। अब यहीं से एक पाइप को हमें ऊपर की ओर ले जाना होगा, जिसमें हमारी सिंटेक्स की हमें टंकी फिट करना है।
तो चलिए ऊपर की ओर हमारे टंकी में पाइप जाने वाला है, इसकी भी हम FTING कर लेते हैं। यहाँ पे ऊपर की ओर डाल के हम नीचे सुलेशन लगा के इस हाफ शेड में फिट कर लेते हैं। आपको सुलेशन सही से लगाना है, क्योंकि ज़्यादातर जो हमारी लीकेजिंग की प्रॉब्लम होती है वो इसी वजह से होती है। हमारे कई बार सॉल्वेंट सही से नहीं लगा पाते हैं, जिससे हमारी जो लीकेजिंग की प्रॉब्लम होती है फर्श में, उसमें हमें आगे चल के काफ़ी दिक्कत आती है, हमें फर्श भी फोड़ना पड़ता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको सुलेशन लगाने का FTING में काफ़ी ध्यान रखना है। तो चलिए हम देख लेते हैं हमने FTING किस तरह से की है। यहाँ पर हमने एक हाफ शेड एल्बो लगा के यहाँ पर आगे की ओर एक रेडिएटर टी लगी, जिसमें हमारा नल का पॉइंट आने वाला है, ब्राश एल्बो लगा के। और यहीं से हमने एक रेडिएटर टी लगा के ऊपर की ओर एक जेट स्प्रे के लिए पॉइंट दिया है। ऊपर की ओर हमारा एक जेट स्प्रे लगने वाली है। यहीं से एक एक इंच की यूपीवीसी एल्बो लगा के इस तरफ भी हमने एक रेडिएटर टी लगाई है। ये कनेक्शन हमारा फ्लश टैंक के लिए आने वाला है। यहाँ पे हमारी शीट फिट होने वाली, पीछे का हमारा टैंक लगने वाला है। और यहाँ पे हमारा एक बेसिन के लिए हमने पॉइंट दिया है, जिसमें हमने एक रेडिएटर लगा के एक ब्राश एल्बो की FTING की है। तो चलिए हमारे नल की FTING कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पे आप दो एक बाथरूम के लिए एक one piece seat के लिए सैनिटरी पाइप है। यहाँ पे हमें इसके लिए पॉइंट खड़ा करना होगा। ऊपर की ओर भी हमारे टॉयलेट बनने वाली है, इसके लिए हमने ऊपर की ओर एक पाइप खड़ा किया और इसी पाइप से हमारा गैस पाइप भी आने वाला है। तो चलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने सैनिटरी का काम भी किया है और नल FTING का काम भी किया है। हमारे यहाँ पर FTING का काम कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हम शीट को रख के देख लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे हमारी शीट है। अब देख लेते हैं यहाँ पे हम इसकी पहले FTING कंप्लीट कर लेते हैं, वरना हमारा वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। उसके बाद फिर हम आपको आखिरी में बताने वाले हैं कि हमने उसकी FTING किस तरह से की है, किस तरह उसकी नपती की है। तो यहाँ पे हमारी सैनिटरी का काम भी हो चुका है। अब हम इस शीट को हटा के देख लेते हैं कि हमने सैनिटरी के पाइप को, हमारी जो पाइप होता है उसको हमने किस तरह से फिट किया है, किस तरह से नपती की। देख सकते हैं यहाँ पे हमारी इस तरह सीट फिट होने वाली है। हमारी शीट बिल्कुल सही से रखा चुकी है, हमने नपती से इसकी FTING की है। अब शीट को हम हटा के आपको बताएंगे कि हमने पाइप को कितनी हाइट पर रखा है, कितनी लंबाई, कितनी दूर रखना है, कितनी दीवार से आपको दूर रखना है। तो चलिए इस सीट को हम यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पे पीछे को हमने कितनी जगह छोड़ी है। इस तरफ भी हमने जगह छोड़ी है, पीछे की ओर भी हमने काफ़ी जगह छोड़ी है, जिससे हमारे इस सीट को यूज़ करने में कहीं पर भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए शीट का हम हटा के देख लेते हैं और इस पाइप के आपको नपती करके बता देते हैं कि हमने सीट को के जो पाइप को कितनी नपती पर रखा है। हमारे साइड से आप देख सकते हैं, आपको स्टेप से हम नपती कर लेते हैं।
यहाँ पे हमारे पास जो पीछे जगह आने वाली है वो ग्यारह इंच की जगह आने वाली है और इस तरफ भी हमें ग्यारह इंच जगह छोड़ देना, आपको दोनों तरफ ग्यारह ग्यारह इंच जगह छोड़ देना है। और आपके पास अगर दूसरी सीट हो तो आपको सीट के हिसाब से इसकी नपती करना होगी दोस्तों। तो यहाँ पे हमारी सैनिटरी की FITTING भी कंप्लीट हो चुकी है। आज के इस video में मैंने काफ़ी आसान तरीके से बताया दोस्तों कि one piece seat के लिए नल FITTING किस तरह से की जाती है, सैनिटरी की FITTING किस तरह से की जाती है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।